हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में कंस्ट्रक्ट करेंगे एक्सरसाइज नंबर 4.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड पार्ट। यस, आपको कंस्ट्रक्ट करना है क्योंकि ये हमारा कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड चैप्टर है। इसमें आपको Quadrilateral JUMP कंस्ट्रक्ट करना है, एक Quadrilateral बनाना है, एक JUMP. उसको पहले हम रफ डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं JUMP Quadrilateral का। ये हमने रफ डायग्राम ड्रॉ कर लिया, J U M P and इनके डायमेंशंस लिख लेते हैं जिससे कि इजी हो जाए हमें बनाना। J U is 3.5 centimetre, it is 3.5, U M is 4 centimetre, ये आपका 4 सेंटीमीटर हो गया। MP is 5 centimetre, ये 5 सेंटीमीटर हो गया आपके पास। PJ is 4.5, this is 4.5 and PU is 6.5। PU इस बार देखो दूसरी डायरेक्शन में है, कितना है 6.5। फर्स्ट में आपका दूसरा डायगोनल ज्वाइन किया था। ओके, JUMP एक आप Quadrilateral बना रहे हो, इसमें आप सबसे पहले देखिए क्या है, UM कितना है 4 सेंटीमीटर। तो हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं सच that कि आपकी ये कितनी रहनी चाहिए, 4 सेंटीमीटर रहनी चाहिए। और ये कितना हो जाएगा आपका, 0 से लेके 4 तक लेना है आपको, 0 से लेके 4 तक, 0 से स्टार्ट करना है बिल्कुल, ठीक है, 0 से स्टार्ट करना है और 4 सेंटीमीटर पे स्टॉप करना है। कितना हो गया आपके पास ये 4 सेंटीमीटर, और इसका नेमिंग क्या हो जाएगा UM। तो ये हो गया आपके पास UM and this is 4 centimetre. Next आपको UP 6.5 and MP 5 centimetre. Larger वाला जो साइड है वो ड्रॉ कर लीजिए पहले, वो पहले कंस्ट्रक्ट कर लीजिए। UM कर लिया आपने 4 सेंटीमीटर एंड UP 6.5 है, तो कंपास का पॉइंट पहले स्ट्रेट कर लीजिए इसको, है ना, यस। अब इसको रखना है आपको 0 पे, कंपास का पॉइंट रूलर के 0 पे, यस। और कितना मेजर करना है 6.5, तो इसको ओपन कर लीजिए 6.5, क्योंकि आपको 6.5 सेंटीमीटर की आर्क लगानी है। तो ये हो गया आपके पास, यस, 6.5 सेंटीमीटर। तो यू पे रखना है आपको कंपास का पॉइंट एंड किस पे कितना लगाना है आपको 6.5 का आर्क। देखिए हम ये भी ध्यान रखते हैं कि किस तरफ लगेगा वो कैसे, दूसरा 5 सेंटीमीटर है तो लगभग उतना डिस्टेंस रहना चाहिए आपके पास, नहीं तो फिर आपको दोबारा से आर्क लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास 6.5। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अगेन इस बार आपको कितना लेना है 5 सेंटीमीटर। तो कंपास कितना मेजर करेंगे हम, 5 सेंटीमीटर ओपन मेजर करेंगे।
यस, तो कंपास का पॉइंट जीरो पे रखिए, रूलर के जीरो पे कंपास का पॉइंट। यस, ये हो गया। एंड पेंसिल कितना लेना है आपको, ये लेना है फाइव। कितना लेना है, 5 सेंटीमीटर। ये एग्जैक्ट 5 करते हैं हम। यस, ये हो गया आपके पास 5 centimetre. And next step, M पे रखना है कंपास का पॉइंट, ठीक है। एम पे क्या करना है, कंपास का पॉइंट रखना है और इसको आर्क को कट कर लेना है। देखो ये अब अभी हमारे पास नहीं हुआ था, है ना, थोड़ा सा और ज़रूरत था, हमें एक्स्ट्रा आर्क लगाने की ज़रूरत थी। चलिए कोई बात नहीं, हम दोबारा मेज़र कर लेंगे। आप सेम उतना ही मेज़र करिएगा, मेरे को थोड़ा इजी हो जाएगा ये मेज़र करना, ठीक है, इसलिए मैंने इसी को मेज़र कर लिया है। एंड नेक्स्ट आपको क्या करना है, इसके बाद आर्क लगानी है, इसको कंप्लीट करना है इसको। ये हो जाएगी आपके पास आर्क। तो जिस पे ये दोनों पॉइंट कट किए हैं, ये दोनों आर्क कट किए हैं जिस पॉइंट पे, वो पॉइंट है आपका P। वो पॉइंट क्या है, P। And इन दोनों को, U को एंड M, दोनों पॉइंट्स को आपको P से ज्वाइन करना है। दोनों पॉइंट्स आप किससे ज्वाइन करोगे, P से ज्वाइन करोगे। तो ये हमने ज्वाइन कर लेते हैं किससे, पॉइंट P से। किसको, U को भी और M को भी। यस, एंड ये हो गया आपके पास P से ज्वाइन। अभी आपको M को और ज्वाइन करना है P से, M को और ज्वाइन करना है P से। रूलर ठीक करना होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको। ये आपने किससे ज्वाइन कर लिया, M को P से। नेक्स्ट अब देखिए, क्योंकि वो हमारा रफ डायग्राम था इसलिए एग्जैक्ट, अ, कोशिश मत किया करो कि एंगल टर्न नहीं होगा, उतना ही बनेगा। तो अब PJ is 4.5 and UJ is 3.5। PJ is 4.5। Ruler ठीक कर लेते हैं एंड कंपास से मेजर कर लेते हैं। कितना आपको मेजर करना है, PJ 4.5, कंपास का पॉइंट 0 पे, कंपास का पॉइंट 0 पे, यस 0 पे हो गया। एंड पेंसिल का पॉइंट 4.5, पेंसिल कितना लेना है, 4.5, ये हो गया आपके पास। ओके, और एग्जैक्ट 0 कर लेते हैं, yes exact 0, okay equal ही है। तो P पे रखिए एंड आर्क किस तरफ लगाओगे, इस तरफ, ठीक है। तो कितना आर्क लगाना है, 4.5 का, अपने आप 4.5 का लगेगा। यस, ये हो गया। नेक्स्ट आपका JU है 3.5, तो आपको अगेन रूलर लेना है एंड 3.5 कितना मेजर करना है, 3.5 मेजर करना है। जीरो पे रखा अपने कंपास का पॉइंट एंड इसको मेजर कर लेते हैं 3.5, एग्जैक्ट जीरो पे कर लेते हैं, थोड़ा सा टर्न, अ, चेंज करना पड़ेगा पोजीशन। यस, ये जीरो हो गया एंड ये 3.5 पे, यस 3.5 हो गया, आप देख सकते हैं। तो इसको किस पे रखना है, अब यू पे रखना है, कंपास का पॉइंट यू पे, आर्क लगाएंगे, ये हो गई आपके पास आर्क। नेक्स्ट आप इसको आपको ज्वाइन करना है इस पॉइंट को, और ये पॉइंट का नेम क्या है, ये पॉइंट है आपके पास जे। तो जे को ज्वाइन करोगे यू से एंड जे को ज्वाइन करोगे पी से। तो पहले जे को पी से ज्वाइन कर लेते हैं, जे को ज्वाइन कर लेते हैं पी से, पॉइंट पी से। देखो हमारा ये एक तरफ ही टर्न होता है इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है। आप डायरेक्ट इजीली ज्वाइन कर सकते हो, आपको इतना मेहनत नहीं करना पड़ेगा इनको ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। ये जिस पॉइंट पे कट कर रहे थे वो आपने ज्वाइन कर लिया, जे को पी से ज्वाइन कर लिया। नाउ नेक्स्ट क्या है, आप जे को किससे ज्वाइन करोगे, यू से ज्वाइन करोगे। जे को ज्वाइन करना है यू से। यस, ये हो गया आपका जे पॉइंट। अभी नहीं हुआ ना, ये देखिए टर्न चेंज हो जाता है, पूरा मूव हो जाता है ये रूलर। थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगेन आप ऑनलाइन नहीं करने वाले हो, ऑफलाइन करने वाले हो, अपनी नोटबुक में करने वाले हो, तो आपको थोड़ा इजी रहेगा। तो ये हो गया आपके पास JUMP quadrilateral एंड ये आपको अगेन इसके स्टेप्स आप किस में लिख सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, ठीक है। ये आपका कौन सा Quadrilateral हो गया, JUMP, एंड इसकी सभी डायमेंशंस लिख देते हैं, UM 4 centimetre, MP 5 centimetre, JP 4.5 centimetre, PU 6.5 centimetre and at last JU 3.5 centimetre, 3.5 centimetre. तो ये आपका JUMP Quadrilateral हो गया। ये आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हो step by step, video pause करने के बाद, और इसके स्टेप्स जितने भी स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। Okay, thank you.